नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम कॉलर बनाएंगे, ये कंट्रास्ट में है और कंट्रास्ट जो है हम कॉलर के ऊपर भी लगाएंगे। तो किस तरीके से इसको बनाएंगे, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। कॉलर का नीचे वाला हिस्सा सबसे पहले जड़ से आपको काट लेना है। कॉलर कट करने के बाद, चिपकाने के बाद, तो ये हिस्सा काटने के बाद अब हम क्या काम करेंगे, अब जो साइडों का हिस्सा है उसको भी बिल्कुल जड़ से इसको कट कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर पैर की पैपिन निकलेगी इसलिए। दूसरी साइड भी ऐसे ही कट कर लेना है। तो सिंपल सा ये काम कंप्लीट हो गया। अब हम इसमें लगाएंगे कंट्रास्ट का कपड़ा। तो जैसे कि ये कपड़ा है तो आपका जो भी मन करे कंट्रास्ट में वो आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इसको इस तरीके से रखेंगे और सिंपल सा हम इसको इस तरीके से पैर जितनी भी आपको मोटी पैपिन निकालना हो उतनी ही सिलाई लगाना है। हमको पैर की निकालना है तो हमने पैर की सिलाई यहाँ पर लगाई है। तो कुछ इस तरीके से ये आएगा। तो एक साइड में ये हो गई, अब हम लगाएंगे दूसरी साइड में। इसको यहाँ से कट कर देते हैं। तो इतना काम हमारा कंप्लीट हो गया। इधर साइड में भी हमारी ये कंट्रास्ट में पाइपिंग लग गई। अब हम सबसे पहले इसको कॉलर को कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम बनाएंगे अपनी बैंड पट्टी। तो यहाँ पर इसको इस तरीके से रखने के बाद और यहाँ से जड़ से हम सिलाई लगाएंगे, कॉलर को बनाएंगे। एक, एक टाँका पीछे रख के आपको धागा यहाँ पर डाल लेना है। इससे क्या होगा, हमारी नोक अच्छे से निकलेगी। अब हम सिंपल सा कॉलर को अटैच करते हुए चले जाएंगे। इधर साइड में भी धागा आपको डाल लेना है, एक टाका पीछे रखना है, धागे को लेना है, सिंगल धागे को इस तरीके से सुई तक डालना है, एक टाँका आगे बढ़ाना है, धागे को फंसा के और अंदर साइड में कर देना है। धागा पड़ गया। उसके बाद यहाँ से हम इसको कट कर देते हैं, जैसे कॉलर को कट करते हैं, आधे पैर का मार्जिन रखना है यहाँ पर। उसके बाद हम कॉलर को पलटते हैं। तो यहाँ पर धागे की नोक है, इसको मतलब धागे को खींचना है, नोक अपने आप ही ऑटोमेटिक निकल आएगी, ये देखिए। और उसके बाद धागे को हम निकाल देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, उल्टी तरफ से नाखून लगा लें हल्का सा। इससे क्या होगा कि हमारी जो किनारी है वो बाहर चमकेगी नहीं, तो इसलिए इसमें नाखून लगा लेना है। उसके बाद जो है हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई सिर्फ इतनी ही लगेगी जितनी पाइपिंग हमारी ये निकली है, और बीच में सिलाई हम इसमें नहीं डालेंगे। तो बस इतनी ही सिलाई हमको लगाना है, दूसरी साइड में भी इतनी ही लगा देना है।
उसके बाद यहाँ पर खींच के इसको जो है सिलाई लगाते हुए चले जाना है, कॉलर को बिल्कुल लॉक कर देना है। उसके बाद फालतू का एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको निकाल देना है। ये नोक के पास जो धागा है इसको भी निकाल देना है। ये वाला जो कपड़ा है फालतू का इसको कट कर देना है। तो देखिए हमारा कलर कितना फिनिशिंग के साथ और बेहतरीन बना हुआ है। उल्टी तरफ भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए उल्टी तरफ और सीधी तरफ ये देखिए। अब हम सबसे पहले अपनी बैंड पट्टी कंप्लीट कर लेते हैं। बैंड पट्टी कुछ इस तरीके से हमने चिपकाई है। यहाँ पर सबसे पहले नीचे का जो हिस्सा है ये, इसमें हम क्या करेंगे, मोड़ के आपको मैच धागा चढ़ाने के बाद इसको लगा लेना है। उसके बाद अंदर जो कपड़ा है एक्स्ट्रा वो उसको काट देना है। और यहाँ पर जो हमारी जो इसमें पैर भर का मार्जिन लेना है, स्टो स्टोन में सिर्फ पैर भर का मार्जिन ही रखना है। यहाँ पर एक काम और हमको करना है, यहाँ पर निशान लगा लेना है। जो ठोके हैं हमारे अलग से निकलते हैं। यहाँ पर देखिए निशान तो लगे हैं, इनको सबसे पहले हमको बराबर कर लेना है, इससे हमारे ठोके छोटे बड़े नहीं होंगे। और यहाँ पर हल्का सा कट लगाएंगे ताकि हमको एक आइडिया रहे। आपको दिख नहीं रहा होगा इसलिए हमने निशान यहाँ पर लगा दिया, ये देखिए। और भी सेंटर का यहाँ पर निशान लगा लेना है सिंपल सा। उसके बाद हम आते हैं कॉलर पे। अब तो कॉलर पे भी हमको क्या काम करना है, सबसे पहले यहाँ पर लगाने से पहले हम बी सेंटर का निशान लगा लेते हैं। तो चाक से इस तरीके से लगाना है। उसके बाद हम पाइपिंग को इसको रखेंगे स्टोन को। कॉलर हमारा सिर्फ पैर भर बढ़ती रहना चाहिए एक्स्ट्रा, बाकी इस तरीके से नाप के और हमको सिलाई लगाते हुए चले जाना है। खींचना किसी को नहीं है, ना नीचे कलर को खींचना है ना ऊपर वाली स्टोन को खींचना, बस ऐसे रखते हुए चले जाना है। तो ये फाइनली हमारा देखिए ये कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, नीचे का हिस्सा जो है कपड़ा उसको जड़ लेते हैं। तो गुलाई में जैसे स्टोन है ये कॉलर बैंड पट्टी, ऐसे ही हमको गुलाई में नीचे का कपड़ा भी रखना है, मतलब गुलाई में, तभी हमारा बैठेगा। सीधे सीधे में नहीं लगाना है। ये राउंड में है जैसे हल्की हल्के राउंड में ही हमको अटैच करते हुए चले जाना है। सिलाई के ऊपर सिलाई लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। नीचे नम नहीं आना चाहिए नीचे वाले कपड़े में। उसके बाद एक्स्ट्रा जो कपड़ा है फालतू का उसको निकाल देंगे कैंची से।
उसके बाद इसको पलट लेते हैं। पलट के इनकी नोकें जो है निकाल लेना है दोनों साइडों की अच्छे से। तो उल्टी तरफ हमको नाखून लगाना है और यहाँ पर हल्के से साफ़ कर लेना है। अब देखिए कॉलर हमारे कितना फिनिशिंग के साथ आया है। इसमें पैर की यहाँ पर सिलाई लगाएंगे स्टोन में, कॉलर बेन पट्टी में। ये देखिए हल्का सा नीचे का पल्ला टाइट करके सिलाई लगा देना है। ये काम कंप्लीट हो गया। देखिए उल्टी तरफ हमारे कितनी फिनिशिंग के साथ आया है कॉलर। अब हमको क्या काम करना है, यहाँ पर चाक से निशान लगाना है, क्योंकि ये निशान लगाने से क्या होगा, कॉलर चढ़ाते समय आपको इसी निशान पे सिलाई लगाना है। ये जब सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल ही फिनिशिंग के साथ कॉलर आपका चढ़ेगा, सिलाई एकदम सीधी आएगी नीचे की। उसके बाद इसको कट कर देना है पैर का मार्जिन छोड़ के। तो सिंपल था ये हमारा जो कॉलर है वो बन के रेडी हो गया। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो सामने का हिस्सा भी कंट्रास्ट में बनता है। तो इसके ऊपर अगर आपको और वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट करें। तो दोस्तों ये देखिए कुछ इस तरीके से कॉलर आया है। कॉलर कफ भी ऐसे ही डिज़ाइन में अच्छे से बनते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे जरूर क्लिक कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।